वेदर चेंज होते ही कई लोगों की तबीयत खराब होने लगती है। सर्दी जुकाम, गले में खराश से लोग बहुत परेशान होते हैं और ये बहुत फ्रीक्वेंटली होता है। स्पेशली विंटर सीजन स्टार्ट होते ही प्रॉब्लम होती है, जैसे मुझे हुई है। क्या हुआ है तुझे? RUNNY NOSE, STUFFY NOSE, हल्का सा गले में खराश है, हल्का सा गले में दर्द है, हल्का सा बॉडी एक है, हल्का हल्का हेडेक है। फीवर जैसा लगा तुझे? Temperature चेक किया तूने? सबसे पहले मेक इट अ हैबिट, आप Temperature चेक कर ही लीजिए। भले आपको पता हो कि आपको फीवर नहीं है, लेकिन फिर भी Temperature चेक करना बहुत ज़रूरी है। नॉर्मल है। ओके, ये तो सब COMMON COLD के सिम्टम्स हैं, आराम से घर बैठे होम रेमेडी से ठीक हो जाएगा। तूने Temperature चेक किया, बताया नॉर्मल, उसके बाद तूने बताया सब कुछ थोड़ा थोड़ा और हल्का हल्का है, मतलब COMMON COLD है और COMMON COLD बहुत आसानी से होम रेमेडी से ठीक हो सकता है, तो मेडिसिन और उनके साइड इफेक्ट से बच सकते हैं ना। ऑनेस्टली एक बात बोलूं, ये होम रेमेडीज में बहुत कंटाला आता है यार, ईमानदारी से बता रहा हूँ मैं, तुझसे झूठ नहीं बोल सकता। अच्छा, मैं तुझसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, ऑनेस्टली जवाब देना। COMMON COLD किसको है? मुझे। होम रेमेडीज यूज करने से मेडिसिन से कौन बचेगा? मैं। मेडिसिन के साइड इफेक्ट से कौन बचेगा? मैं। तो किसका फायदा है होम रेमेडीज यूज करने में? मेरा। तू क्या अपने आप को ठीक करने के लिए इतनी सी मेहनत नहीं कर सकता? अच्छा अच्छा भाई समझ गया, बता क्या करना है। लेकिन मुझे तू एक बात बता, तुझे दवाइयों से क्या प्रॉब्लम है? मेडिसिन क्या करती हैं? प्रॉब्लम को सप्रेस कर देती हैं और वेदर चेंज होते ही हमें वापस COMMON COLD हो जाता है। क्यों? क्योंकि मेडिसिन से तकलीफ जड़ से तो खत्म होती ही नहीं है ना, और होम रेमेडीज यूज करने से हमारी प्रॉब्लम जड़ से कोर से खत्म होती है और COMMON COLD को कोर से खत्म करना बहुत जरूरी है ताकि वापस ना हो। ओके ठीक है, तो बता क्या करना है। Six step home remedies follow करके हम घर बैठे बहुत आराम से COMMON COLD ठीक कर सकते हैं। Step number one, check your temperature. Temperature check करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, हमने चेक कर लिया, लेकिन इसको चेक करना बहुत ज़रूरी है, आपको पता चल जाएगा आपको फीवर है या नहीं। Okay done. Steam लेनी कैसे है? बड़ा सा स्टील या एल्यूमिनियम का कंटेनर लीजिए, उसमें पानी अच्छे से बॉईल करिए, उसके बाद आराम से बैठकर अपने हैंड से आईज कवर करिए, उसके बाद टॉवल से हेड कवर करिए और Steam इनहेल करिए। पाँच मिनट के इंटरवल में आपको पंद्रह मिनट तक Steam लेनी है। दिन में दो बार आप Steam ले सकते हैं और बेस्ट टाइम है सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पहले। और Steam लेने से आपका RUNNY NOSE, STUFFY NOSE और इसके साथ साथ हेडेक भी ठीक होगा और आपको काफ़ी रिलीफ लगेगा। Salt water and honey water gargles, alternate gargles करने हैं दिन में तीन से चार बार। एक बार सॉल्ट वाटर Gargles, फिर हनी वाटर Gargles. ऐसा क्यों? रेगुलरली सॉल्ट वाटर Gargles करने से कई लोग कंप्लेन करते हैं कि उनका गला छिल गया। ऑल्टरनेट करने से ये प्रॉब्लम नहीं होती और दोनों का एक ही काम है, SORE THROAT ठीक करना। और Gargles करने से हमारी COUGHING, खांसी की तकलीफ दूर होती है और इसके साथ साथ गले का दर्द भी ठीक होता है।
Turmeric milk पीने से कफ कोर से हिलने लगती है, मतलब जड़ से उखड़ने लगती है और ऐसा फील होता है कि कफ निकलेगी। Turmeric Milk हम दिन में दो बार पी सकते हैं, सुबह और रात को। Turmeric Milk को तो गोल्डन मिल्क भी बोलते हैं। बिल्कुल, और बहुत असरकारक है, बहुत फायदा करता है Common Cold में, स्पेशली इन विंटर्स। ओके, Ginger और Honey Juice मतलब शहद और अदरक के रस से गले की इचिंग मतलब गले की खराश ठीक होती है और काफ़ी जल्दी रिजल्ट मिलता है। कब लेना है और कितना लेना है? एक चम्मच लेना है रात को सोने से पहले और इसके बाद पानी भी नहीं पीना। गले की खराश काफ़ी जल्दी ठीक होती है। ओके, और लास्ट स्टेप क्या है? Rest बहुत ही ज़रूरी है और बहुत इंपॉर्टेंट है और Common Cold में लोग Rest को इंपॉर्टेंस नहीं देते। आपको किसी भी तरीके की फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा नहीं करनी। सात से आठ घंटे की नाइट स्लीप बहुत ज़रूरी है। आप भले ही ठीक हो जाएं लेकिन उसके बाद भी आपको एक दिन ज़्यादा Rest करना है और Rest करने से आपका बॉडी एक और हेडेक भी ठीक होता है। Rest मतलब कोई काम नहीं करना है ना। Rest मतलब आपको एक्सरसाइज नहीं करनी, उसके अलावा आपको ज़्यादा कोई फिजिकल एक्सर्शन नहीं करना, आपको आराम से बैठ कर काम करना है और थोड़ी थोड़ी देर में गुनगुना पानी पीते रहिए। ये सब स्टेप्स फॉलो करने से और Home remedies से Common Cold ठीक हो जाएगा। किसी को दो दिन में फ़र्क पड़ता है तो किसी को तीन दिन में, डिफर करता है फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा भी फ़र्क नहीं पड़ रहा दो से तीन दिन में तो तुरंत आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। वैसे Common Cold हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाता है ये सारे स्टेप्स ही Home remedies फॉलो करने से, वो भी जड़ से। और अगर हम ध्यान रखें, लापरवाही नहीं करें तो वापस भी नहीं होता। बिल्कुल। सो फ्रेंड्स, आज का video इतना ही रखते हैं। आई होप ये video आपके लिए यूजफुल होगा, तो लाइक और शेयर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल के सपोर्ट के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन पर टैप कर दीजिए to stay notified about new videos. So friends, live a life, take very good care of yourself, eat healthy, stay healthy. मिलते हैं नेक्स्ट video में। Until then bye and thanks for watching.